Hello and welcome to Gradeup Study dot com. तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो आज हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh police constable exam 2016 और कल हमने डिस्कस किया था 2015 का एग्जाम, ठीक है, और उसका इंग्लिश सेक्शन। तो आज हम डिस्कस करेंगे 2016 में किस प्रकार के जो इंग्लिश के प्रश्न पूछे गए थे, तो वो आपको किस प्रकार से सोल्व करने थे, कौन कौन सा रूल वहां पे इंप्लीमेंट होना था, वो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिकली वे से Himachal Pradesh police constable exam, forest guard exam, patwari का एग्जाम या फिर जेल वार्डर एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप हमारे gradeup study प्लस कोर्स में इनरोल हो सकते हैं। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको हमारे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद, वहां पर रजिस्टर करने के बाद आपको हमारे gradeup study प्लस कोर्स में इनरोल हो जाना है और 15 जनवरी से क्लासेस जो है वो शुरू हो जाएंगी। और ये जो कोर्स रहेगा ये रहेगा सिक्स मंथ का। सिक्स मंथ के अंदर अंदर आपका कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया जाएगा इन चारों एग्जाम्स का। फिर चाहे कोई भी आप एग्जाम दे लो, चाहे पटवारी का दे लो, चाहे पुलिस कांस्टेबल का दे लो, आपका सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे तो सभी एग्जाम्स का सिलेबस बिल्कुल सेम है, बस पटवारी में रीजनिंग नहीं पूछी जाती, बाकी सभी एग्जाम का सिलेबस सेम है। अगर आपने ओनली पटवारी की तैयारी करनी है तो आप रीजनिंग सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्ट को आपने पढ़ना है। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आप हमें इस दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है which is not a synonym of disaster. अब देखो डिजास्टर का मतलब क्या होता है? आपदा, ठीक है। तो आपको इसका एंटोनिम निकालना है, यानी कि नॉट अ सिनोनिम। तो एंटोनिम इसका क्या होगा? ठीक है, आपदा मतलब कोई मिसफॉर्च्यून हो जाना, ठीक है, क्लैमिटी हो जाना, मिसहैपनिंग हो जाना। तो ये तीनों जो ऑप्शन है ये इसके सिनोनिम है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी इसका सिनोनिम नहीं है। इसका मतलब होता है सफल, ठीक है। अगर हम बात करें प्रोस्पेरिटी की, तो प्रोस्पेरिटी का सिनोनिम होगा सक्सेस, ठीक है। चलिए, तो option number C is the correct answer. आगे चलते हैं, आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। तो ऑपोजिट ऑफ द कंकर। अब देखो कंकर का मतलब क्या होता है? कंकर का मतलब होता है एग्री होना, यानी कि सहमत होना। तो आपको यहां पर इसका एंटोनियम यानी कि ऑपोजिट निकालना है, तो डिसएग्री, ठीक है। Option number A is the right answer. आगे चलते हैं, आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर थ्री, फोर और फाइव। ये तीनों क्वेश्चन आपके हैं इडियम फ्रेसेस से, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है टू डाई इन हार्नेस। तो ये जो इडियम है ये मैंने आपको फ्री में यूट्यूब क्लासेस में पढ़ाया था जब हमने हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की फ्री में तैयारी की थी, ठीक है। तो टू डाई इन हार्नेस का मतलब होता है to die while in service, यानी कि जॉब करते करते अगर कोई शहीद हो जाए, कोई मर जाए, तो उसको हम बोलते हैं टू डाई इन हार्नेस। आगे चलते हैं, आगे आपके पास है एक कोक एंड बुल स्टोरी, ठीक है। तो इसका सीधा मतलब होता है झूठी स्टोरी यानी कि फॉल्स स्टोरी, ठीक है। लेकिन यहां पर फॉल्स स्टोरी ऑप्शन में नहीं है, तो इसका मतलब होगा a लाई। Option number D is the correct answer. Clear है? चलें आगे। आगे आपके पास है टू मिस द बस यानी कि टू मिस एन अपॉर्चुनिटी, तो option number A is the correct answer. Clear है? आगे चलते हैं। आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट, तो ये आपके पास फिल इन द ब्लैंक्स है। तो यहां पर आपको सही वर्ड को चूज करना है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? I have been living here dash two thousand and nine. तो यहां पर एक आपको मैं रूल समझा देता हूं सिंस और फॉर का, ठीक है। तो सबसे पहली बात मैंने आपको कई बार बता दिया है कि जब भी सिंस और फॉर की बात आए तो हमेशा जो टेंस होगा वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस होगा। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस मतलब यहां पर हैज हैव हैड लगेगा, यहां पर बीन लगेगी और यहां पर लिविंग यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का यूज किया जाएगा। लेकिन यहां पर पूछा गया है कि यहां पर क्या आएगा, सिंस आएगा या फिर फॉर आएगा, ठीक है। बाकी ये ऑप्शन तो बाहर है। तो देखिए अगर आपने पॉइंट ऑफ टाइम को बताना हो तब आपको सिंस का यूज करना है, लेकिन जब आपने पीरियड ऑफ टाइम को बताना हो तब आपको फॉर का यूज करना है। जैसे कि अगर आप पिछले छह सालों से यहां पर रह रहे हैं तो फॉर सिक्स इयर्स होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप दो हज़ार नौ से रह रहे हैं तो आपने एक पॉइंट ऑफ टाइम बताया, तो पॉइंट ऑफ टाइम बताने के लिए हम यहां पर यूज करेंगे सिंस, ठीक है। और पीरियड ऑफ टाइम बताने के लिए हम यहां पर यूज करेंगे फॉर, ठीक है। चलें आगे। आगे आपके पास है she feel prey dash malaria. अब इस क्वेश्चन को पढ़ने से ही आपके माइंड में एक कंफ्यूजन होगी कि सर प्रे तो प्रार्थना होता है, लेकिन जो प्रार्थना वाला प्रे होता है वो पी आर ए वाई वाला प्रे होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर है पी आर ई वाला, ये वाला प्रे, ठीक है। तो इसका मतलब होता है शिकार होना, किसी चीज का शिकार होना। तो यहां पर ये जो लड़की है ये इस मलेरिया का शिकार हो गई है, तो she feel prey to malaria होगा। क्या होगा? टू मलेरिया होगा, यानी कि option number D is the correct answer. आगे चलते हैं। आगे देखो एट्थ क्वेश्चन, ये सेम टू सेम क्वेश्चन आपका आया हुआ था हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम में। कहां पर? हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम में। हमने डिस्कस भी किया था, यहां पर केमिस्ट्री लिखा हुआ था वहां पर, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या लिखा हुआ है? मैथमेटिक्स लिखा हुआ है, लेकिन रूल यही इंप्लीमेंट होगा, ठीक है। तो Rohan is good in mathematics, वहां पर क्या था? इन केमिस्ट्री, ठीक है। तो कंसेप्ट सेम ही है। तो यहां पर क्या होगा? Rohan is good in मैथमेटिक्स। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आगे आपके पास है स्पेल्ट वर्ड, यानी कि करेक्टली आपको यहां पे बताना है। तो आर्गुमेंट, आर्गुमेंट होता है A R G U M E N T, argument, ठीक है। तो option number A is the correct answer. आगे चलते हैं। तो आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है incorrect part of the sentence, यानी कि यहां पर आपको एरर निकालना है कि किस वाले पार्ट में एरर है। तो क्वेश्चन क्या है, my father deals with garment. तो सेम कंसेप्ट हमने डिस्कस किया था हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम 2017 वाले में, ठीक है। तो देखिए मैं आपको फिर से वही बोल रहा हूं कि किसी भी एग्जाम की तैयारी अलग अलग से नहीं की जाती, आपको एक सेट ऑफ सिलेबस को कंप्लीट करना है, फिर चाहे आप पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम दे लो, चाहे आप पटवारी का दे लो, आपका एग्जाम निकल जाएगा। बस आपको उन सब्जेक्ट पे पकड़ बनानी है, जितनी आपकी पकड़ मजबूत होगी उतने ही चांसेस आपके बन जाएंगे उस एग्जाम को क्लियर करने में, ठीक है। तो मेन मकसद क्या है, आपको उन सब्जेक्ट पे पकड़ बनानी है, ठीक है जी। तो अगर आपको सही तरीके से तैयारी करनी है, क्योंकि हम उस सेट ऑफ सिलेबस को कंप्लीट कवर करवा रहे हैं अपने Gradeup Study प्लस कोर्स में, फिर चाहे आप पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम दे लो, फिर चाहे आप पटवारी का दे लो, आपका एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है। तो आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, my father deals with garment. तो मैंने आपको बताया था कि अगर आपने किसी बंदे के साथ डील करनी है तो विद होगा, लेकिन अगर आपने किसी चीज में डील करनी है, फोन में डील करनी है, तो आई डील्स इन फोन, ठीक है। तो यहां पर गारमेंट्स लिखा हुआ है, तो ये क्या है, ये किसी चीज का नाम है, बंदे का नाम तो नहीं है, ये चीज का नाम है। तो डील्स इन होगा, यानी कि option number C is the correct answer. यहां पर गड़बड़ी है, विद के जगह पे इन होना था, ठीक है। तो रूल्स वही है, वही रूल्स आपके पुलिस कांस्टेबल में इंप्लीमेंट होंगे, वही रूल्स आपके पटवारी एग्जाम में इंप्लीमेंट होंगे। आगे चलिए, आगे है आपके पास question number eleven, knowledge of at least two languages are required to pass the examination. अब देखो यहां पर जिस टॉपिक को हम स्किप कर देते हैं, जैसे कि नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, ठीक है, तो आपको ये लगता है कि ये कुछ ही टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इन टॉपिक से भी काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं, mainly fill in the blanks में प्लस एरर में, ठीक है। और अगर आपके एग्जाम में क्लोज टेस्ट आता है, पैराग्राफ आते हैं, तो वहां पर भी यहां से क्वेश्चन बनते हैं, यहां से एरर जो है, यहां से फिल इन द ब्लैंक्स जो है वो बन जाते हैं। तो आपके सामने क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ठीक है, तो इसमें भी नाउन का एरर है, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपको पता ही नहीं है कि नाउन क्या है। यहां पर नाउन क्या है, टू लैंग्वेजेस है या फिर नॉलेज है, और यहां पर आर लगाया हुआ है और आपको लग रहा होगा कि ये तो बिल्कुल सही है, क्योंकि आप इसके प्रोस्पेक्टिव से यहां पर देख पा रहे हो कि टू लैंग्वेज लिखा हुआ है तो यहां पर आर होगा, लेकिन यहीं पर आप गड़बड़ी कर रहे हो, यहां पर आर नहीं होगा क्योंकि यहां पर जो नाउन है वो नॉलेज है।
क्या है? नॉलेज है। तो knowledge of at least two languages, knowledge की ही बात कर रहा है वो, लेकिन knowledge of at least two languages are required नहीं होगा, इज रिक्वायर्ड, क्योंकि नॉलेज के पर्सपेक्टिव से यहां पर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग होना था, यूज होना था, तो क्या बनेगा? Is required to pass the examination, यानी कि सी वाले पार्ट में गड़बड़ी है, तो option number C is the right answer. तो इस प्रकार से आपको नाउन, प्रोनाउन और एडवर्ब भी पहचानना आनी चाहिए, यानी कि सारे के सारे टॉपिक ही आपको एक बार पढ़ने पड़ेंगे। मैं तभी आपको बोल रहा हूं कि मैंने Gradeup Study प्लस कोर्स में इंग्लिश पे विशेष कर ध्यान दिया है, क्योंकि लास्ट टाइम जब हमने पुलिस कांस्टेबल की तैयारी की थी, मैंने फ्री क्रैश कोर्स चलाया था यूट्यूब में, तो वहां पर मुझे काफी सारे मैसेजेस आए थे कि सर इंग्लिश को कवर करवाइए, लेकिन इंग्लिश कवर करवाना इतना आसान नहीं है, आपको दो से तीन महीने कॉन्टिन्यू देने पड़ेंगे और सही तरीके से देने पड़ेंगे, तब जाके आपकी कमांड बनेगी इंग्लिश ग्रामर में। ठीक है, तो मैं तभी आपको बोल रहा हूं कि एक बार प्रॉपर तरीके से तैयारी कर लो, Gradeup Study प्लस में इनरोल हो जाओ, आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी, कहीं ना कहीं वो तैयारी जो है वो रिजल्ट दे के ही रहेगी। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो यहां पर करेक्टली स्पेल्ड वर्ड लिखा हुआ है, तो एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम स्पेलिंग क्या है? Aluminium, A L U M I N I U M, aluminium, यानी कि option number A is the correct answer. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्या लिखा हुआ है? द पासिंग ऑन ऑफ फिजिकल और मेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स। अब देखो, अगर आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स आपके फादर जी से मैच खा रही है, यानी कि आपके फादर जी से फिजिकल और मेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स आप, यानी कि वहां से आप में आई है, ठीक है, तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं? इस चीज को हम बोलते हैं हेरिडिटी। क्या बोलते हैं? हेरिडिटी। इसका, इसका मतलब होता है वंशानुगत, वंशानुगत यानी कि आपके पेरेंट्स से आपके अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आना, इसको हम बोलते हैं हेरिडिटी। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? A person who has no money to pay his डेप्ट, इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे इंसॉल्वेंट। ठीक है, इसके लिए एक वर्ड हम और भी यूज करते हैं, उसको हम बोलते हैं बैंकरप्ट। तो ये दोनों वर्ड आपको याद करने हैं। ये काफी कॉमन क्वेश्चन है जो कि हर बार किसी न किसी एग्जाम में मैंने देखा हुआ है ये। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो क्या लिखा हुआ है? A doctor who treats diseases of the eyes is called as, यानी कि जो, अ, डॉक्टर जो है, जो आंखों का स्पेशलिस्ट है, उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे ophthalmologist. Option number B is the correct answer. बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। तो अगर हम बात करें तो कार्डियोलॉजिस्ट, तो मैंने आपको बताया था कि कार्डियो, तो कार्डियो मतलब दिल, तो जो दिल को देखता है, जो दिल का डॉक्टर है, उसको हम बोलेंगे कार्डियोलॉजिस्ट। ठीक है, और जो स्किन का डॉक्टर है, स्किन, कोई भी स्किन हो, अगर कोई आपको स्किन के रिलेटेड बीमारी है तो आप जाओगे डर्मेटोलॉजिस्ट के पास।
यानी कि स्किन का डॉक्टर। ठीक है, अगर आपको सीटी स्कैन करवाना है, एक्सरे करवाना है, और जो डॉक्टर ऐसे करके एक्सरे को देख सकता है, ठीक है, एक्सरे को पढ़ सकता है, तो वो कौन होता है? वो होता है रेडियोलॉजिस्ट। आगे देखते हैं, आगे आपके पास है लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। तो क्या लिखा हुआ है? What will be the past indefinite tense of I play cricket. तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस मतलब सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो वर्ब की सेकंड फॉर्म मतलब प्ले का बन जाएगा प्लेड, तो आई प्लेड क्रिकेट, यानी कि option number B is the correct answer. ठीक है, तो आपको इस प्रकार से इंग्लिश सेक्शन को सॉल्व करना था। ठीक है जी, तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को अपने एक लाइक करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।